पहले तो आँखों में कीचड़ आता है तो हम कैसे भी गंदे हाथों से उसको साफ़ करते हैं बार बार, तो वो आई एलर्जी में कन्वर्ट हो जाता है। नमस्ते, मैं हूँ acharya pratishtha. बरसातों में, बारिशों में, सावन में बहुत सारे लोग अक्सर हमसे ये पूछते हैं कि acharya जी आँखों में कीचड़ बहुत आता है, यानी आँखों की गंदगी जो है वो यहाँ साइड्स में आती है, उन्हें बहुत ज़्यादा अपनी आँखों को साफ़ करना पड़ता है। फिर देखिए क्या होता है कि पहले तो आँखों में कीचड़ आता है, वो इसीलिए आ रहा है क्योंकि आँखों की हाइजीन नहीं मेंटेन हो पा रही है। जब वो कीचड़ आता है तो हम कैसे भी गंदे हाथों से उसको साफ़ करते हैं बार बार, या कुछ लोग टिश्यू पेपर से या हैंकी से, रुमाल से उसे साफ़ करते हैं, जिससे कि दो चीज़ें होती हैं। अगर हम गंदे हाथों से करते हैं तो वो आई एलर्जी में कन्वर्ट हो जाता है और आँख का इन्फेक्शन हो जाता है। जो लोग बार बार कपड़े से करते हैं वो महसूस करते हैं कि यहाँ पर, जिसे हम कहते हैं घसेट आ जाना या घिस जाना, जिससे छिल जाता है आँखों के आसपास। दोनों ही सूरत में आप अपनी आँखों के साथ अन्याय कर रहे हैं, क्योंकि आँखें हमारे शरीर का सबसे सॉफ्ट पार्ट होती हैं। आँखों से ज़्यादा कोमल और कुछ नहीं होता। और देखिए हमने अपनी आँखों के साथ क्या कर लिया, हम अपनी आँखों से काम ही काम लेते चले जाते हैं। अब आज मैं आपको बताऊंगी कि आप ऐसी क्या आसान सी चीज़ें कर सकते हैं जिनके माध्यम से आँखों में बार-बार कीचड़ आने की समस्या को आप गुड बाय कह सकते हैं, विशेष रूप से बरसात के मौसम में। सबसे पहला काम आपको ये करना है, दिन में तीन बार कम से कम आप पानी लेंगे और अपनी गालों में भर लेंगे। सिंक में जाएंगे, पानी लिया और इस तरह से गालों में पानी भर लेंगे और फिर अपनी जो भी टैप है या रनिंग वाटर है उसको लेना और मुंह में पानी भर के आंखों में छपके मारना, ऐसे। बहुत ज़ोर से भी छपके नहीं मारने और इतने भी हल्के नहीं मारने कि वो आंखों तक जाए ही नहीं। आयुर्वेद तो ये कहता है कि सौ छपके एक बार में मारने चाहिए, पर सौ नहीं तो कम से कम पचास तो मारिए। और जैसा कहा माइल्ड होना चाहिए, अपने साथ हिंसा नहीं करनी, अपने साथ ज़्यादती नहीं करनी। ये हुआ पहला काम, दिन में तीन बार आपको ये करना है। दूसरा काम बहुत सुगम है, आप लोग बहुत आसानी से कर सकते हैं। आपके घर के आसपास आपको नीम के पत्ते मिल जाएंगे। नीम आँखों के लिए बहुत बहुत लाभकारी होता है। और हमने आप लोगों से कितनी बार साझा किया कि ये जो काजल भी हम, हम कोई मेकअप कभी अप्लाई नहीं करते, जो काजल भी लगाते हैं वो भी नीम चढ़ी बत्ती से बना हुआ काजल है, जिस जो अलग ही विधि से बनता है, घर पर आसानी से बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है, कुछ नीम की पत्तियां लीजिए, पहले तो उन्हें अच्छे से धो लीजिए और फिर एक कप पानी में डाल करके उन्हें उबाल लीजिए। जब वो आधी रह जाएं तो उनको बिल्कुल ठंडा होने दें। अब ये पानी को आप रख लीजिए, दो दिन आप इस पानी का इस्तेमाल कर सकते हैं। आप आई कप लीजिए, आई कप बहुत इजीली मिल जाता है। आई कप में इस नीम के पानी को डालिए और ऐसे अपनी आँख को डालिए और उस आई कप में डालकर आंखों को ब्लिंक करना, निकाल देना, दूसरी आंख में डालना, ऐसे ब्लिंक करना, निकाल देना। ऐसा कम से कम पचास बार हमें ब्लिंक करना है अपनी आंख को इसमें डाल करके। ऐसा भी दिन में तीन बार हमें करना है। ये दो काम आपके लिए बहुत बहुत लाभकारी हैं। ये दो काम अगर आप नियमित रूप से करेंगे, आप देखेंगे कि आपकी आंखों से आने वाला कीचड़, आंखों की गंदगी या आंखों की कोई भी इन्फेक्शन या एलर्जी दूर हो जाएगी। साथ में ब्लिंकिंग और पामिंग ज़रूर करना है दिन में दो बार, यानी इस तरह से बैठना, आंखों को कम से कम फिफ्टी टाइम्स ब्लिंक करना और फिर अपनी हथेलियों से पामिंग करना। आंखें खुली रहेंगी हथेलियों के नीचे, फिर आंखों को बंद कर लेंगे, हथेलियों को हटा देंगे, थोड़ी देर स्थिति में रुकना। और अंतिम काम ये करना है कि दिन में कम से कम दो बार कॉटन लेंगे, रुई जो होती है सफ़ेद रंग की, उसको राउंड बना के और उसको गीला कर लेंगे और फिर लेट जाएंगे और अपनी आंखों पर इस भीगी हुई कॉटन को रख करके दस मिनट लेटे रहेंगे। अच्छा हो अगर आप उस दस मिनट में हमारे योग निद्रा का अभ्यास कर लीजिए। हमारे इसी कार्यक्रम में हमने योग निद्रा साझा किया, आप सर्च कर सकते हैं acharya pratishtha योग निद्रा। इन छोटी छोटी सी चीज़ों को अपना करके हम जीवन की बड़ी बड़ी समस्याओं से बचे रह सकते हैं। जो साधक हमारे आश्रम में आकर के हमारे साथ या ऑनलाइन कोर्सेज हमारे अटेंड करते हैं, रूपांतरण कोर्स अटेंड किया, उन्होंने देखा कि कैसे उनके जीवन का ट्रांसफॉर्मेशन हो गया। सही जीवन जी करके हम अपने जीवन को ट्रांसफॉर्म कर सकते हैं, एक बेहतर जीवन जी सकते हैं, एक खुशहाल जीवन जी सकते हैं।